क्लास के दौरान हमारे एक मेंबर हैं हेमंत, उन्होंने उनकी अपनी खुद की जो ANYALYSIS रही हो या जिस जिस भी पॉइंट ऑफ व्यू से वो मार्केट को देखते हो, अभी आगे के सेशन में आपको वो सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी जस्ट थोड़ी देर में। उससे पहले कुछ चीज़ें जो कि हमें लगता है कि उसको क्लियर कर देना ज़रूरी होगा। देखिए, हमारा जो ट्रेड करने का तरीका है, जिस तरह से हम stocks को या फिर डेरिवेटिव्स को, किसी भी सेगमेंट को अगर हम ट्रेड कर रहे हैं तो मेरा उसके अंदर पॉइंट ऑफ व्यू होता है। जैसा कि मेटल सेक्टर के अंदर है, हमने लास्ट वीक कहा था कि मेटल सेक्टर को हम लोग सिर्फ शॉर्ट सेल ही करेंगे, बाई नहीं करेंगे। ये चीज़ समझने में शायद उनको कुछ समझ में ना आई हो या उसमें कुछ ने मे बी कन्फ्यूज़न हो, या फिर चीज़ें उन्होंने समझ ली हैं एंड वो जानबूझ करके उनकी जो खुद की ANYALYSIS है उसके ऊपर उसे हावी करने की कोशिश कर रहे हैं। बहरहाल अभी थोड़ी देर में आपको पता चल जाएगा जब वो क्लिप हम आप लोगों के सामने शेयर करेंगे। हम ये बोल रहे हैं कि वो सेल होगा तो यानी कि वो बाई भी तो हो सकता है। मान लीजिए M K R U S T T, just for example, अगर हम ये बोलें कि प्राइस अभी आपका इस जगह पर ट्रेवल कर रहा है, जैसे कि अभी यहाँ पर ट्रेड कर रहा है, तो इसका जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस एरिया हम मार्क करें तो वो ये वाला कर लें। अब हम ये कहें कि हमें इसको शॉर्ट सेलिंग करनी है, सिर्फ हम शॉर्ट सेलिंग करेंगे, मेरा लेवल ये है या फिर ये वाला पॉइंट है। तो उनके कहने का मतलब कि प्राइस अगर आप शॉर्ट करोगे तो शॉर्ट होने के लिए प्राइस को आपके लेवल पर तो जाना ही होगा ना, यहाँ से लेकर के यहाँ तक। तो बाई क्यों नहीं कर सकते, क्यों सेल करना है? अगर प्राइस को यहाँ से यहाँ तक जाना है तो फिर तो इसको बाई होना होगा ना, ग्रीन कैंडल बनकर के ऊपर की तरफ जाएगा तो मतलब कि हम बाई करके भी पैसा बना सकते हैं। बाद में ये यहाँ पर पहुँच जाए तो शॉर्ट सेल मार दो। सुनने में तो बहुत अच्छा लगता है ना। फिर से वही बात आती है कि जब भी हम लोग ट्रेड करने के लिए जा रहे हैं तो हमारा एक पॉइंट ऑफ व्यू होता ही है मार्केट को देखने का। जब हम लोग मंथली बेसिस पर stocks को निकालें या फिर वीकली बेसिस पर stocks को निकालें तो पूरे वीक हमें शॉर्ट सेलिंग करनी है, इससे कि हमारा व्यू क्लियर हो जाता है। इस चीज़ को समझिए। अभी हम बोलें आपको एम के और इंस्टीट्यूट को आपको ट्रेड करना है, कैसे ट्रेड करेंगे इसे? बेसिक सी चीज़ है कि प्राइस इस जगह से सपोर्ट लेकर के आपका अप साइड के मूवमेंट दिखा रहा है, ठीक है, ये इसका सपोर्ट एरिया हो गया। मे बी चांस है कि प्राइस जो अप साइड की तरफ जा रहा है ना, इस वाले रेजिस्टेंस को ये ब्रेक कर दे ऊपर की तरफ, ये ऊपर की तरफ निकल जाए, ये ऊपर जा सकता है। लेकिन अब वही चीज़ अगर हम वीकली बेसिस पर आपसे बोल रहे हैं तो हमारा व्यू क्लियर हो। व्यू क्लियर होने से मेरा मतलब ये है कि इसके अंदर हमारा व्यू क्लियर है कि ये बाई होगा, मतलब ये सेल तो हो सकता है ना, चांसेस तो हैं कि ये सेल हो जाएगा। लेकिन टेक्निकली देखा जाए या जिस तरह से हम रीड करें वैसे में चांसेस कम लग रहे हैं, बट चांसेस तो हैं कि सेल भी हो सकता है। सेल या बाई कोई भी स्टॉक कभी भी हो सकता है, लेकिन उसके अंदर जब हमारा व्यू क्लियर हो जाता है कि हमें इसे बाई करना है ना, तो असल में हम लोग साइकोलॉजिकली ये देखते हैं, सेल साइड के ट्रेड हम एग्जीक्यूट करते नहीं हैं। उसका असर ये पड़ता है हमारे ट्रेड्स के ऊपर कि फिर सेल साइड में हमारे जितने भी स्टॉप लॉसेस जाने को हैं वो सारे कैंसिल हो जाते हैं। हमें सेल करना ही नहीं है, हमें सिर्फ बाई करनी है। कुल मिलाकर के किसी भी स्टॉक को या स्क्रिप्ट को हम ट्रेड कर रहे हैं तो बहुत अच्छा रहता है कि हम लोग उसके अंदर अपना एक व्यू क्लियर कर लें। ये चीज़ जब हम आपसे बोल रहे हैं तो हम ऐसा मान करके चलते हैं कि हमें जो सुनने वाले हैं वो दो तरह के हो सकते हैं। एक वो जो कि मेरी बात को मान सकते हैं, एक वो जो कि हो सकते हैं इस बात से इत्तेफाक ना रखते हों, उन्हें बाई का व्यू मिलेगा तो वो बाई कर देंगे, सेल का मिलेगा तो सेल कर देंगे। लेकिन मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से क्या है ना, अपना व्यू क्लियर करना बड़ा ज़रूरी होता है, जिससे कि हम लोग टेक्निकल लैंग्वेज में ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन बोलते हैं। मेरा जो ट्रेड करने का माइंडसेट है वो और स्ट्रांग हो जाए, हमारा सोचना सिर्फ एक ही दिशा में हो जाए। अब इसी जगह से हम बाई भी कर देंगे, इसी जगह से सेल भी कर देंगे। तो हम क्या करेंगे ना, जब सेल के कंफर्मेशन मिलेंगे तो फिर हम सेल करने का ट्राई मारेंगे, प्राइस अप साइड की तरफ मिलेगा तो फिर हम बाई करने का ट्राई मारेंगे। मतलब दोनों तरह से सोच रहे हैं हम लोग। अब जब व्यू हमारा क्लियर हो गया तो भले ही ये सेल हो रहा है हो जाए, हमें नहीं करना है सेल। हमारा व्यू बाई का है तो फिर हम बाई ही करेंगे। समझ में आ रहा है ना? अभी हमने बोला आपसे कि दो तरह के लोग हो सकते हैं, एक जो इत्तेफाक रखते हैं और एक जो इत्तेफाक नहीं रखते हैं। तो सभी की अपनी अपनी रीडिंग्स हैं, ये बात है एक तरफ। लेकिन जब हम प्राइस को रीड करना बता रहे हैं, समझा रहे हैं, सिखा रहे हैं, उस चीज़ को आपको समझना चाहिए, क्योंकि यूं ही नहीं कि बस हमारे मन में कुछ भी आया और हमने बोल दिया। जैसे कि अभी आप देखोगे थोड़ी देर में, हम कल सेक्टर को एनालाइज कर रहे हैं, हम हिंडाल्को को आज के लिए एनालाइज कर रहे हैं और हम बोल रहे हैं कि हिंडाल्को कल के दिन सेल हो जाएगा, इसे सेल कर देना। लेकिन मेरी ANYALYSIS को वो मानने को रेडी नहीं हो रहे हैं। वो का मतलब कोई भी हो सकता है, रेडी नहीं हो रहे हैं कि नहीं ये तो सेल ही होगा, ये तो सेल होगा। मतलब वो ये तक मानने को तैयार नहीं है। जैसे कि हम अगर हम कर रहे हैं आपके, आपके साथ ANYALYSIS कर रहे हैं कुछ, तो हम ये बोलेंगे कि देखिए एम के या एम के आर ये अप साइड की तरफ जा सकता है, ये चला जाएगा। लेकिन हम यही बोल रहे हैं साथ साथ कि अगर ये हमें सेल का मौका देगा तो फिर हम सेल करेंगे नहीं, ये गिर जाएगा नीचे, चांसेस हैं कि जा सकता है, लेकिन अपनी रीडिंग के अकॉर्डिंग ये बाई हो रहा है और ये बाई ही होगा। अभी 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 की हमारी जो लाइव मार्केट ANYALYSIS है, हमें ऐसा लगता है कि इसको ऊपर, ऊपर की तरफ जाना चाहिए और जो स्विंग है ये स्विंग ब्रेक हो जाने चाहिए और प्राइस आपका अप साइड में। लेकिन जब हम कल, अ, हिंडाल्को को बाई कर रहे थे या फिर मेटल सेक्टर को बाई कर रहे थे, तो ये एक तरह का चैलेंज था हमारे लिए कि वो हमें चैलेंज कर रहे थे कि ऐसा हो, अगर हो गया, हो करके दिखाए, होगा ही नहीं, मेटल सेक्टर गिरेगा ही नहीं, वो ऊपर जाएगा, वन थाउजेंड परसेंट ऊपर जाएगा। वो हंड्रेड भी हंड्रेड परसेंट भी नहीं बोल रहे, वो कह रहे हैं वन थाउजेंड परसेंट ये ऊपर जाएगा, लिखवा लो हमसे, हिंडाल्को गिरेगा नहीं, हिंडाल्को ऊपर ही जाएगा, एक हज़ार परसेंट के ऊपर ही जाएगा। हमने अवेयर किया उनको कि जब हम लोग इतना रिजिड माइंडसेट के साथ में काम करते हैं कि हमें पता है पक्का है M K R U S D T ऊपर ही जाएगा, मान लीजिए वो ऊपर नहीं गया, वो नीचे गिर गया, इसका जो असर हमारे ऊपर पड़ता है, लगता है कि स्टडी जो की उसके ऊपर तो डाउट आएगा ही आएगा ना, हमारा सेल्फ कॉन्फिडेंस ही लूज़ हो जाता है। और अगर एक बार सेल्फ कॉन्फिडेंस लूज़ हो गया, वो आपका जो मनी लॉस आपने जितना भी किया है उससे बड़ा लॉस होता है कि जब आप साइकोलॉजिकल लेवल पर कमज़ोर हो जाते हो, आपका जब कॉन्फिडेंस लूज़ होने लगता है। हम आगे की जो क्लिप आपके साथ शेयर करेंगे उसको शेयर करने के पीछे का मोटिव हमारा ये नहीं कि देखिए हमने कल ANYALYSIS की आज वैसा हो गया या उन्होंने जो ANYALYSIS की थी वो गलत हो गया, नहीं। एक साइकोलॉजिकल लेवल पर एक ये चीज़ ज़रूर अपने दिमाग में रखिएगा, अगर आपको लग रहा है कि पर्टिकुलर आपके द्वारा ANYALYSIS किया गया कोई भी सेगमेंट या कोई भी स्क्रिप्ट आपको लग रहा है कि अपसाइड की तरफ जाएगा, तो उसके ऊपर रिजिड मत हो जाओ कि ये ऊपर ही जाएगी, थाउजेंड परसेंट ऊपर ही जाएगी, आप लिखवा लो ऊपर जाएगी, आप जो चाहो करवा लो ऊपर जाएगी। ये एक तरह का गैम्बलर माइंडसेट होता है। अगर ये पास हो गया, अगर आज मान लीजिए हिंडाल्को चलिए गिर गया, हमने कहा कि ये कल के सेशन में गिर जाना चाहिए तो वो आज गिर गया। मान लीजिए अगर ये ऊपर की तरफ चला जाता, क्योंकि उनके ANYALYSIS जो कि बोले थे थाउजेंड परसेंट ऊपर जाएगा, अगर ये गलती से भी ऊपर चला जाता, पता है कितना कॉन्फिडेंस उनके ऊपर आ जाता। कॉन्फिडेंस शब्द शायद गलत होगा, वो ओवर कॉन्फिडेंस होता। अगले ट्रेड में वो क्या करते ना, अगर थाउजेंड रुपीज़ का वो रिस्क लेते तो अगले ट्रेड में ज़रूर से ज़रूर वो हिंडाल्को की कॉल को बाई कर लेते दस हज़ार रुपये का रिस्क लेकर के, क्योंकि उनसे तो लिखवा लिया गया ना वो थाउजेंड परसेंट ऊपर की तरफ चला जाएगा। यही इसी तरह के माइंडसेट के ट्रेडर्स ना लूज़ करते हैं पैसा। जब हम कोई भी चीज़ क्लियर करने की कोशिश कर रहे हैं, अभी हमने जैसा बताया ना कि हम जो क्लिप अभी आप देखोगे वीडियो, इस वजह से नहीं शेयर कर रहे हैं कि सही हो गया या कोई गलत हो गया। आप जब भी ANYALYSIS करो तो एक चांस रखो, और कभी भी ऐसे ANYALYSIS नहीं की जाती कि हम थाउजेंड परसेंट ये ऊपर चला जाएगा, ये बिल्कुल जाएगा ही जाएगा, कुछ भी हो जाए ये ऊपर चला जाएगा, ऐसा नहीं होता। हम तो बहुत ज़्यादा बोलते, मतलब हम जब आपसे बात कर रहे होते हैं वीडियोस में भी या फिर क्लास में जब हम डिस्कशन कर रहे होते हैं, तो हम बहुत बड़े शब्दों का यूज़ नहीं करते हैं कि नहीं ऐसा ही होगा। कहने को, कहने को तो हम भी कह सकते थे हिंडाल्को कल गिर ही जाएगा, ये जा ही सकता है। हमारी, हम अपने मन में तो ऐसे ही ब-, अगर ANYALYSIS कर रहे हैं, इतने दिन से हम ANYALYSIS करते हुए चले आ रहे हैं, हमने कहा कि हिंडाल्को का जो ब-, स्टॉक है पूरे वीक गिरा, अब जो सेगमेंट बन, जिस तरह के प्राइस एक्शन बना है वो और भी नीचे चला जाएगा। तो वहाँ पर हम भी ये बात बोल सकते हैं ना कि ये ज़रूर से ज़रूर नीचे की तरफ जाएगा, चला जाएगा, इसको कोई रोक नहीं सकता। हम भी इस तरह के बड़े-बड़े और लार्जर देन लाइफ शब्दों का यूज़ कर सकते थे, लेकिन वो शब्द उल्टा हमारे ही ऊपर बुरा असर डालते हैं। इसलिए इस तरह के माइंडसेट से थोड़ा सा हो सके तो दूरी बना करके रहो, थोड़ा हम कम बोल रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा दूरी बना करके रखो। और एक प्रोफेशनल वे की जो अप्रोच होती है, प्रोफेशनल वे में ANYALYSIS करो। अब आप आगे का वीडियो देखो, उसमें देखिए क्लास का डिस्कशन चला क्योंकि वो ट्रेड डिस्कशंस की क्लासेस थी। बाकी जब लाइव मार्केट में हम लोग ANYALYSIS करते हैं, लाइव ट्रेड डिस्कशन करते हैं मार्केट के दौरान में, एक तो वो, और दूसरा ये शाम की क्लासेस जब एक ओपन डिस्कशन होता है पूरे ग्रुप के साथ में, तो ये वो वाली क्लास है।
हम्म, इस तरह से आप देख रहे हो तो फिर मेटल सेक्टर के अंदर अपना लास्ट वीक कोई एसएल गया है, शायद फ्राइडे को ही मेरा कोई स्टॉप लॉस चला गया उसके अंदर, कोई तो था स्टॉक। हमने ये क्यों हिंडाल्को क्यों ओपन किया, हो सकता है मेरी ANYALYSIS के अकॉर्डिंग इसके अंदर शॉर्ट सेलिंग बन रही हो, हमें तो पूरे वीक शॉर्ट ही करना था हिंडाल्को को, लेकिन यहाँ पर आप कहो कि आपका व्यू शॉर्ट का था और मेरा बाई का था, और आपका व्यू सही था मेरा गलत था, तो मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पर एसएल हिट हो गया और आपके अकॉर्डिंग ये प्राइस बाई हो गया। क्या सही हुआ क्या गलत हुआ? हमारा व्यू पूरे वीक शॉर्ट सेलिंग का है
सर थर्सडे थर्सडे का दिन मैं सुबह सुबह ही बाई करके उसमें प्रॉफिट भी बनाया सर। और उसका रीजन बाई करने का रीजन, हाँ हिंडाल्को के अंदर।
हिंडाल्को के अंदर। हाँ, हम आपको बताना चाह रहे हैं, बोलिए।
मतलब मतलब नहीं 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 सर, मैं कंप्लीट करना चाहता हूँ कि आपने जो व्यू दिए थे ना, मैं सेक्टर को एनालाइज किया, मतलब जो ट्रेंड में शायद वो गिरता हुआ ट्रेंड में भी बाइंग का भी बहुत अच्छा बढ़िया ऑफर आता है कि जो प्राइस एक्शन जो सीखा है उसको पता चलता है कि बायर्स कहाँ है, कहाँ से ये बाउंस बैक कर सकता है।
हाँ हाँ बोलिए। हम्म, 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 हम्म,
हमने थर्सडे का दिन उसको बाई करके बहुत अच्छा पैसा बनाया सर। ऐसा नहीं मतलब हाँ बाई करके मतलब आ,
बाई करके। हम्म, ऐसा होता है। अब सेम चीज़ वही जो बजाज फिना, बजाज के ट्रेड के लिए आप बोल रहे हो हमसे, हमारा व्यू सेल का है उसके अंदर, हम उसको सेल ही करेंगे।
हाँ सर, हाँ सर। हाँ, लेकिन वो आपने जो सेल जो किया दिए थे ना, वो देख के मेरे को चार्ट देख के बहुत हैरान हो गया कि आप सेल कैसे दे दिए इसको, ये चार्ट देख के।
हम्म। पॉइंट ऑफ व्यू का फर्क होता है। देखिए, ऐसे हैरान होने वाली ऐसी क्या बात है। जिस दिन आपने उसके अंदर बाई करके पैसा बनाया है उस दिन किसी ने सेल किया होगा तभी तो वो बाई हुआ है। ऐसा कैसे हो जाएगा? कोई स्टॉक जितना
नहीं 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 सर, नहीं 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 सर, जो जो स्टॉक अप ट्रेंड में है, जो मतलब मैं सिंपल से बताना चाहता हूँ, जो स्टॉक अप ट्रेंड में है और उसमें बाइंग का अपॉर्चुनिटी आए तो बाइंग ही करना है, लेकिन अब वो आपने कैसे बता दिया कि ये इसको सेल करना है?
हम्म, हम्म, हम्म।
मतलब कभी-कभी ऐसा होता है कि प्रो ट्रेडर भी बेसिक बिगिनर से बिगिनर हो जाता है।
अगर, अ, वहाँ पर ANYALYSIS अपनी गलत थी तो स्टॉप लॉस चला गया। हमेशा हम सही ANYALYSIS नहीं कर सकते।
हाँ सर।
मे बी चांस है अगर आप जो चीज़ बोल रहे हो, हम्म,
नहीं, मैं मैं स्टॉप लॉस का बात नहीं कर रहा हूँ कि कि आप आपको इतना एक्सपीरियंस होने के बाद वो गलत डिसीजन कैसे ले लिए करके, बस इतना ही।
गलत डिसीजन हो ही नहीं सकता, गलत डिसीजन नहीं होता, ये जस्ट फर्क होता है पॉइंट ऑफ व्यू का। आप कैसे कह रहे हो कि गलत डिसीजन है?
मतलब नहीं सर, जो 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 भी होता है एक सेल या बाई से ही होता है।
हम्म, हम्म,
अगर एक चार्ट देख लिया तो मैं मैं एक्सपीरियंस के साथ बोल रहा हूँ कि अगर को, कोई भी चार्ट ओपन करके देख लिया तो कहाँ बाइंग है कहाँ सेलिंग है, ये बाई ट्रेंड है कि सेल ट्रेंड है, सभी दिख जाता है।
हम्म, हाँ, हाँ।
और हमें जो मतलब इम्पल्सिव से जा रहा है कि हमके हमको वही बताया ना कि रिजेक्शन ट्रेड लेना है कि रिवर्सल ट्रेड लेना है या कंटिन्यूएशन ट्रेड लेना है।
हम्म।
मैं ये ये नहीं कर रहा हूँ कि आपका स्टॉप लॉस हिट हो गया तो वो ये वो आप बहुत आपका लेवल नीचे हो गया।
हम्म।
मैं ये कह रहा हूँ कि बड़े बड़े ट्रेडर, मतलब ये ये बात सभी ट्रेडर से होता है कि आप सभी सीखने के बाद भी एक ऐसा दिन आता है कि अरे ये कैसा हो गया मेरा साथ, वैसा मतलब वो मैं एक दिन आपने बताया था वॉच करो कि इसमें सेल करना है, ठीक है जाने दीजिए करके जोड़ दिया, लेकिन नेक्स्ट डे आपने कुछ ट्रेड में ट्रेड डाला, एसएल गया।
मिस्टेक होती है। हम्म। हम्म। हम्म।
वही जो सभी के साथ होता है कि प्रो ट्रेडर भी कभी-कभी उल्टी हो सकता है, मार्केट ऐसा कर सकता है।
ठीक है, हम आपकी बात भी समझ रहे हैं अच्छी तरह से। कि देखने से सिंपली लग रहा है कि वो सेल होगा और हम बाई करके उसमें स्टॉप लॉस दे रहे हैं। देखने से लग रहा है बाई हो रहा है और स्टॉप लॉस उसके अंदर हमारा सेलिंग में स्टॉप लॉस चला गया।
हाँ सर, मतलब ये देखिए आप कितना भी पॉइंट ऑफ एक्शन निकाल दीजिए, अगर प्राइस ऊपर है तो आपका सपोर्ट पे आने के लिए वो रेड का हरा कैंडल करके ही आएगा।
हम्म। हाँ।
हरा कैंडल बन गया तो ये ऐसा नहीं है कि ये वो सेल हो जाएगा, मतलब नीचे गिर जाएगा।
हम्म।
और जो आपने जो सेल करने के लिए बैठे हो और आपका रेसिस्टेंस बहुत दूर है, लेकिन वो दूर आने के लिए वो हरा कैंडल मतलब ग्रीन कैंडल से ही आएगा ना ऊपर।
हम्म। हम्म। हम्म, हाँ।
वो अ, मतलब वो टाइम पे आप जो चार्ट रीड कर रहे हो लाइव पे, वो कैंडल्स बड़े बड़े बन रहे हैं, वॉल्यूम देख रहे हो, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो रेसिस्टेंट को पार के थोड़ी ना ऊपर जाएगा, क्योंकि जो भी इधर स्टॉक मार्केट में जो भी पैसा डालता है, मतलब नॉलेज वाला पीपल को बोल रहा हूँ मैं, ऐसा नहीं है रिटेल को शिकायत कर रहा हूँ, जो भी नॉलेजेबल पर्सन है पैसा डाल रहा है कि मेरे मेरा साथ एक लाख है तो उसके साथ एक करोड़ है, खाली एक एक जीरो का फर्क है, लेकिन उसको भी फियर वही रहता है और मेरे को भी वही फियर रहता है।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन ये सभी क्यों कर रहे हैं? क्योंकि इसमें एक सिस्टम है कि एक रेसिस्टेंस या सपोर्ट ऐसा अचानक ब्रेक नहीं हो सकता है, कितना भी मार्केट का ये फोर्स रहे तो भी।
हम्म।
शायद आप ऐसा थोड़ा ये होगा बजाज फिनसर्व में बस।
हम्म। एग्री करें पूरी बात। मार्केट चल जाने के बाद में समझ में आता है कि हाँ वो अपना सही है। अब जैसे हिंडाल्को में आपने ट्रेड किया, मार्केट चल गई ऊपर की तरफ, आपका डिसीजन सही, मेरा गलत हो गया। यही मार्केट नीचे की तरफ निकल जाती। ये मार्केट चल जाने के बाद हम लोग बहुत अच्छी तरह से प्रूफ कर देंगे। और दूसरा, बिल्कुल ये एक्सपेक्ट मत कीजिएगा कि आपका व्यू बाई का है तो आपका सही है, मेरा सेलिंग का था तो मेरा गलत है, और मेरा एसएल हिट हो गया तो आप बहुत ही अच्छी तरह से आपकी ANYALYSIS सारी अच्छी सही है और हम बेवकूफ़ बन गए, ऐसा नहीं है।
हाँ सर, हाँ सर। हाँ सर, हाँ सर, मैं मानता हूँ।
और एक चीज़ ठीक है, मतलब ये ये होता है, दो ब्रोकर्स को आपस में कंपेयर करना, यहाँ पर कैंडल्स वैसी नहीं है और वहाँ पर वैसी बन गई, इसका मतलब कि हम शायद गलत बोलें, हमें ऐसा लग रहा है कि अभी एक्सपीरियंस आपका ब्रोकर्स को लेकर के थोड़ा सा कम है।
ओके, हाँ सर।
मे बी हो सकता है हम गलत हों, लेकिन हमें ऐसा फील हुआ कि ब्रोकर्स के जो कैंडल्स फॉर्म हो रहे हैं और जो ऑर्डर फ्लोज हो रहे हैं उसको लेकर के थोड़ा हमें लग रहा है कि एक्सपीरियंस आपका थोड़ा सा कम है।
पाँच पैसा पेटीएम, आप स्टॉक में हम बहुत पहले काम किया करते थे, जीरोधा हमने छुआ नहीं आज तक कभी, क्योंकि शिव जी बहुत अच्छी तरह जीरोधा को यूज़ करते हैं, मना कर दिए। अब जीरोधा नाम की कोई कंपनी है ही नहीं असली, ठीक है। एंजल वन के अलावा कोटक, इसके अलावा जो आपके ब-, ब-, जितने भी ब्रोकर, इसके अलावा जो भी और ब्रोकर्स हैं, बहुत सारे ब्रोकर्स हैं, शायद हम अभी तो नाम भी हमें नहीं याद है, आपने शायद सुने भी ना हो। ब्रोकर्स हमने अकाउंट ओपन कराया और क्या बोलते हैं शेर खान, सिर्फ ये देखने के लिए कि कौन से चार्ट्स अच्छे हैं किसके नहीं अच्छे, क्योंकि शेर खान का हमने सुना था चार्ट बड़ा अच्छा है।
हाँ सर।
फिर हमने पाई में भी, पाई के चार्ट्स हमने देखने स्टार्ट किए थे। कई दिन तक परेशान है कि किनके चार्ट सही हैं, क्योंकि कैंडल्स आप देखोगे आपको किसी ना किसी कैंडल में कोई ना कोई मिसमैच जरूर दिखाई देगा, एक नहीं हो सकता। आप कल से मार्केट अगर आपने नहीं देखा है, अगर देखा तो ठीक है, अगर नहीं देखा तो इस चीज़ को देखना कि किसी भी चार्ट में आपको एक जैसी कैंडल नहीं दिखाई पड़ेंगी। जीरोधा इस मामले में बहुत बड़ा चोर है, बहुत बड़ा चोर है जीरोधा इस मामले में।
हाँ सर, हाँ सर, वो
आपका स्टॉप सेट करा देने के बाद में लास्ट में कैंडल वहां से गायब हो जाएगी। आप करते रहो कंप्लेन, आप हाई कोर्ट चले जाओ, आपको सेबी को कंप्लेन करना है कर दो, कैंडल्स गायब हो जाती हैं। अभी मेरे पास गोरख साहब, गोरख अपना हैंड राइज कीजिए जरा, गोरख जी मैं कमेंट कीजिए। गोरख जी मैं, हाँ क्या आप बोल रहे थे?
हाँ सर। सर मैं अम, करीब करीब पाँच छः साल से मैं जीरोधा में ही करता हूँ ट्रेड।
हम्म,
और मेरे साथ बहुत बार, कम से कम मैं गिनती से बताऊं तो कम से कम पचासों बार हो चुका है। मैं ऑप्शन मैक्सिमम ट्रेड करता था, मेरे पास प्राइस वहाँ आता ही नहीं, मेरा असल हिट हो जाता है। मैं कितनी बार जीरोधा बात भी किया, सब कुछ किया, कुछ होता ही नहीं।
यही हम बोल रहे हैं। हम्म।
जबकि मैं मार्केट बंद होने के बाद भी बहुत सर्च करता हूँ, बहुत देखता हूँ, प्राइस वहाँ जाता ही नहीं। मेरा असल कैसे हिट हो गया पता ही नहीं चलता मुझे।
बहुत मिसमैचिंग होती है चार्ट्स को लेकर के, बहुत होती है, हमने बहुत देखा ये सब।
Okay sir, okay.
जीरोधा तो चार्ट बना देगा, आपको लाइव मार्केट में लगेगा कि अच्छा इस वजह से कैंडल चली गई।
Okay okay.
आप शाम को री एनालाइज करने के लिए बैठोगे वो कैंडल गायब हो जाएगी आपके सामने से, चार्ट रीडिजाइन हो जाएगा।
Okay sir, okay sir.
रही बात ज्यादा नहीं, आप एक क्वांटिटी के साथ में एक रुपए पर ENTRY मारना। अब जैसे हिंडाल्को है, हिंडाल्को पर कल क्या हो सकता है, नेक्स्ट वीक में भी जो मेटल सेक्टर का हमको हालत लग रही है वो नेक्स्ट वीक भी हमें इसको ऐसा लग रहा है कि नीचे ही आएगा, जिस तरह से नीचे गिरा है। जो भी हो फिलहाल अगर सेल करना आप हिंडाल्को को तो बिल्कुल 470 पर डे लो के नीचे इसको 470 पर आप शॉर्ट मारना और 465 पर एग्जिट मार देना। एक क्वांटिटी लेना ज्यादा नहीं, लेकिन लिमिट ऑर्डर लगाना। 5 पैसा भी अगर आपको प्रॉफिट ज्यादा या कम मिल जाए, अगर ज्यादा कम मिल जाए तो आप सोच लेना कि जो चीजें हम बोले थे वो गलत थी। 5 रुपए का नेट प्रॉफिट होगा।
लेकिन सर हिंडाल्को में 467 मेरा बाइंग भी है, ये हंड्रेड हंड्रेड नहीं थाउजेंड परसेंट बाउंस करेगा इधर से।
हाँ, ये देखिए, ये होता है कॉन्फिडेंस। लेकिन इस कॉन्फिडेंस के चक्कर में अगर हम आपसे ये बोल रहे हैं कि हिंडाल्को कल गिरेगा और ये ऊपर भाग जाए, तो इसमें फिर अब हम बेवकूफ़ हो गए और आप बहुत समझदार हो गए, या हम की जगह कोई भी आ सकता है। ये जो कॉन्फिडेंस है ना आपका, मे बी जिस ओवर कॉन्फिडेंस की वजह से हम गलत हो गए, मेरा व्यू गलत हो गया और आपका सही हो गया और प्राइस ऊपर भाग गया, आप, आप, आप जो आपका माइंडसेट बहुत स्ट्रांग है। लेकिन अगर इस रिजिड माइंडसेट के साथ आप काम करने जाओगे और गलती से भी अगर हिंडाल्को सेल हो गया तो पता है क्या होगा ना, सारी मेहनत पर पानी फिर जाएगा आपकी।
आपको लगेगा कि अरे हम कितने बड़े बेवकूफ़ थे या हम क्या कर रहे थे।
नहीं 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 सर, नहीं सर, मैं मतलब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ कि इधर टेक्निकल टेक्निकल का ANYALYSIS है और ENTRY कभी मारेंगे कि मेरे को कंफर्मेशन होने के बाद, ऐसा नहीं है कि मैं ब्लाइंड ब्लाइंड होके ब्लाइंड करके मैं कूद जाऊँगी।
हाँ, ये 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 चीज़ ज़रूर रखनी चाहिए मन में, ये चीज़ ज़रूर।
हाँ सर।
हाँ बाई हो सकता है, बाई होगा तो करेंगे, सेल नहीं तो नहीं करेंगे, चाहे जो कहे। हमारा क्या है, अगर हिंडाल्को मेटल सेक्टर हमको शॉर्ट सेलिंग का मौका देकर करेंगे तो होता है, हमने फ्यूचर थोड़ी ना देख रखा है।
हाँ सर। हाँ सर।
हाँ, लेकिन हमारा माइंडसेट जो क्लियर है, डायरेक्शन क्लियर है पूरा। आपका डायरेक्शन बाई है तो फिर बाई है।
हाँ सर।
तो हमारा आपका जो ट्रेड करने का तरीका वो सेम नहीं हो सकता। हाँ, जो मेथड्स हैं वो कहीं ना कहीं आपको सिमिलर मिलेंगे, लेकिन आप कहिए कि हिंडाल्को बाई और मेरा भी व्यू बाई का है, नहीं, हमारा सेल का है।
और मैं सेल नहीं करूँगा सर, क्योंकि टेक्निकली ये बहुत अच्छा सपोर्ट पे है। मतलब जो अगर एक पाँच zero point zero one percent का भी पॉजिटिव न्यूज़ आ गया तो ये जरूर बाउंस बैक करेगा।
हम्म। हम अब हम आपको दिखाते हैं। अरे ऑटो खुल गया। अब तक हम लोग काफ़ी काफ़ी सारे लोगों से डिस्कशन अपना हो गया होता। जैसे मेटल सेक्टर है, डेली टाइम फ्रेम पर आते हैं। प्राइस में क्या है एक्चुअली, ये अपनी स्विंग के पास में ये वाले जो एरियाज आप देख रहे हो, ये वाले पॉइंट, प्राइस जो आपका कहना है ना कि बहुत अच्छे सपोर्ट पर है, बहुत अच्छे सपोर्ट पर है ये।
हाँ सर।
यहाँ पर देखिए बहुत प्यारा सपोर्ट बन रहा है। अगर इसी जगह से ये अप साइड की तरफ चला गया तब तो ठीक है, वरना जो रैली इसने डाउन साइड की तरफ स्टॉप लॉस लेने के बाद में नीचे की तरफ गिराई है, अगर ये वाला स्विंग चला गया तो नेक्स्ट वीक भी आप देख लेना बहुत ज़्यादा चांस है। इस रेंज के ऊपर है तब तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर ये इस रेंज के नीचे अगर इसने ट्रेड करना स्टार्ट कर दिया तो मेटल सेक्टर के अंदर वीकली टाइम फ्रेम पर रेड कैंडल बनेगी। और यही प्रेडिक्शन हमारा लास्ट वीक था कि मेटल सेक्टर के अंदर वीकली टाइम फ्रेम पर एक रेड कैंडल फॉर्म होनी चाहिए यहाँ पर। तो अभी ये हमको जब तक ये वाला एरिया 6910 इसके ऊपर नहीं निकला तब तक ये हमको बेरिश लग रहा है।
हाँ सर।
इस वजह से हमारा नेक्स्ट वीक इसके अंदर
लेकिन लेकिन सर अ, मैं इफ यू डोंट माइंड, आप जो मेटल सेक्टर का जो चार्ट आप अभी खुला है ना, वो गिरने वाला नहीं है सर, मैं लिख के देता दे सकता हूँ। मैं खाली अभी देखा मेटल सेक्टर का जो आपने चार्ट दिखाया, वो चार्ट देख के ही मैं ब- मैं अभी लिख के देख सक दे सकता हूँ कि आप देख लो, वो नहीं गिरने वाला, मेटल सेक्टर गिरने वाला नहीं है, क्योंकि जो कैंडल फॉर्मेशन हो रहा है सर, एक ही बात है कि गिरना है तो कहानी नहीं बनाएगा मार्केट, सीधा सीधा गिर जाएगा।
हाँ हाँ चलिए ठीक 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 हम्म हम्म ओके
और इधर जो जो आपने हिंडाल्को का चार्ट जो निकाले हो, रिटेल को दिखता है कि अगर ये स्विंग छूट जाएगा तो बहुत नीचे गिर जाएगा, कि हमें एग्जिट करना है, लेकिन ऐसा दिखा दिखाते हैं, लेकिन वो वो गिरता नहीं है सर, श्योर शॉट है।
ओके, तो फिर तो ठीक है, आप तो बढ़िया जानते हो, अच्छा है।
राम साहब माइक अनम्यूट कीजिए फटाक से।
सर नमस्ते।
नमस्कार राम, कितने ट्रेड्स किए लास्ट वीक, कितने ट्रेड हुआ?
सर तीन ही ट्रेड मिला सर। और लास्ट वीक भी चार ट्रेड किया था सर, उस दिन सॉरी थोड़ा नेटवर्क की दिक्कत है, इसके चक्कर में वो बात नहीं हो पाई सर।
एस एल ओके, एस एल कितने दिए?
मेरी आवाज़ आ रही है सर?
हाँ क्लियर आवाज़ आ रही है।
Okay okay sir. Last week में चार ट्रेड था सर, चारों ठीक था, एसएल नहीं गया, लेकिन टारगेट मतलब अ, तीन में टारगेट था सर, एक में साइडवेज हो गया था।
ओके, कोई बात नहीं।
और इस वीक का तीन ही ट्रेड मिला सर मेरे को। सर एक बात आ रही है मेरे उसमें, मतलब ट्रेडिंग व्यू में अभी क्या है कि वॉच लिस्ट में थर्टी स्टॉक फ्री वर्जन करता हूँ, थर्टी स्टॉक ही ऐड करने दे रहा हूँ, उससे ज़्यादा ले नहीं रहा सर।
हम्म। ट्रेडिंग व्यू फिर से बोलिए सर, हम सुन नहीं पाए। ठीक है।
कोई और दूसरा है क्या?
हम्म।
ट्रेडिंग व्यू का मैं फ्री वर्जन यूज करता हूँ सर, तो उसमें वॉच लिस्ट में थर्टी स्टॉक ही ऐड करने दे रहा है, उससे ज़्यादा अ, मतलब ऐड नहीं करना।
हम्म, हम्म, हम्म।
मेरे पास पहले कितना फालतू फालतू उसमें वॉच लिस्ट में पड़े हुए थे स्टॉक, मैं उनको डिलीट करके फिर दोबारा।
फ्री वर्जन में हम्म।
डर, जो डर होता है, निडर होकर के काम करना अच्छी बात है, लेकिन कभी-कभी डर भी ज़रूरी होता है। डर आपको लॉसेस से बचाता है। आपके अंदर डर ही नहीं है, आपको पता है कि थाउजेंड परसेंट ऊपर जाएगा, मतलब यहाँ पर डर है ही नहीं आपके। हो सकता है आप एस एल भी ना लगाओ, प्राइस आपका नीचे गिर रहा है, गिर रहा है, गिर रहा है, नहीं ये ऊपर ही जाएगा, वो गिर रहा है, गिर रहा है, वो ऊपर ही जाएगा, डर नहीं है आपके अंदर। जबकि यहाँ पर आपको डरना चाहिए, लेकिन डर नहीं है, वो नीचे गिरता जा रहा है, गिरता जा रहा है, गिरता जा रहा है, गिरता जा रहा है। आपसे तो लिखवा लिया गया, वो गिर रहा है, गिर रहा है, गिर रहा है, गिर रहा है, नहीं निकल रहे हो आप, आपके अंदर डर ही नहीं है बिल्कुल। इतना पैसा आपके पास है और आखिरी में उसने नीचे की तरफ क्लोजिंग कर दी, हो गया। ऐसा भी नहीं है कि बिना डर के आप काम करो, बहुत अच्छी बात है, डर होना ज़रूरी है। डर ही तो है जो कि आपकी कैपिटल को बचाएगा, डर ही तो है जो कि आपको डिसिप्लिन में लेकर के आएगा कि उस, इस बात का डर कि अगर आपने डिसिप्लिन ब्रेक किया तो फाइनेंशियली आपके ऊपर बुरा असर डालेगा, मेंटली आपके ऊपर बुरा असर डालेगा। ये डर होता है जो कि आपको कंट्रोल में, मेरा जो अपना पॉइंट ऑफ व्यू, आपको कंट्रोल बनाए रखता है आपके ऊपर। आपका डिसिप्लिन ब्रेक ना हो इस बात से डरो, आपकी कैपिटल जितना आप चाहते हो उससे ज़्यादा ना जाए इस बात से डरो। फियरलेस होकर के काम करना मतलब एक, एक लेवल तक सही है, लेकिन डर भी ज़रूरी होता है। हो सकता है हम अपनी बात को सही तरह से, अ, समझा पा रहे हैं या मे भी हो सकता है समझा नहीं पा रहे हों। बस जो चीज़ हम बोलना चाह रहे हैं उसको समझो, ANALYSIS करो, अच्छे से करो, सब कुछ सही है, लेकिन इतने भी निडर मत हो जाओ कि फिर कल जब आप ट्रेड करो तो फिर उसमें ऐसा ही नहीं लगा, क्योंकि आपके अंदर बस हो गया, आपने कह दिया और वो चल जाएगा, उसी दिशा में चला जाएगा वो।
अच्छे से देखिए।
आज हमने हिंडाल्को को ट्रेड किया था। जनरली हम तो रोज़ ही जो भी ट्रेड वगैरह एग्जीक्यूट करते हैं तो आप लोगों के साथ शेयर कर देते हैं। बाकी टेलीग्राम ग्रुप में हम लाइव मार्केट में ट्रेड्स कर रहे थे, उसको लगातार आप लोगों के साथ हम शेयर कर रहे थे, तो कोई भी ट्रेड वेड का डिस्कशन हम आज के सेशन में नहीं करेंगे। और हिंडाल्को को आप देखिएगा, ये जैसे मेटल सेक्टर है, मेटल में ये वाली कैंडल कल बनी नहीं थी तो प्राइस अभी नीचे है और अभी ये नीचे ही है। अभी देखिएगा अभी और हमें लग रहा है कि नीचे की तरफ जाना चाहिए। मे बी आज जिस तरह का मूवमेंट बना है, कल हो सकता है कि आपका मेटल सेक्टर थोड़ा सा साइडवे हो जाए, चांसेस हैं। तो ना तो कल बाई ना सेल, ये कल की मार्केट में देखेंगे, लेकिन अभी के लिए ये मान करके चलेंगे कि कल अगर ट्रेड हमें करने का मौका नहीं भी मिला तो कुछ मुश्किल नहीं है इसमें। अभी से डिसाइड करके रखें, कल नहीं सोचेंगे ना कि यार हम तो ट्रेड ही नहीं कर पाए, हमें तो मिला ही नहीं, कल भी कोई स्टॉक चला है, क्योंकि चलेगा तो ज़रूर, कोई ना कोई चलेगा, कोई नहीं भी चलेगा, तो जो स्टॉक चल जाएगा उसको देख करके अब शाम, शाम को अफसोस कर रहे हैं बैठ करके कि हमें तो कर लेना चाहिए, तुम्हें तो कुछ आता ही नहीं। नहीं आता है, हमें इतना नहीं आता है, हमें जितना आता है उतने से हमें प्रॉफिट बनाना है, हमें बहुत ज़्यादा नहीं सीखना, हमें डॉक्टर नहीं बनना है इसके अंदर। सिंपल सी चीज़ है। कल मार्केट अगर हो सकता है अभी के ANALYSIS के अकॉर्डिंग साइड वे ठीक है, साइड वे है, हम अभी से रेडी हैं, कल हमें ट्रेड नहीं मिलेंगे, बाकी हम कल LIVE MARKET में देखेंगे, हो सकता है कहीं पर अच्छी अपॉर्चुनिटी मिले तो फिर हम काम कर लें, अदरवाइज ठीक है जाने दीजिए उसको, थोड़ा सा होल्ड करके रखिए। पूरे वीक का मूवमेंट इसने दे दिया है मेटल सेक्टर ने। अब जैसे पूरे वीक का मतलब कि लास्ट वीक में इसने कितना मूव दिखाया था, 3.89%, और आज की कैंडल कितनी बनी है, 3.73, लगभग उतना ही हुआ ना कि पिछले पूरे हफ्ते मार्केट जितनी चली थी, आज मंडे के सेशन में ही मार्केट उतना चल गई, एक दिन में पूरे वीक का मूवमेंट हो गया। हमारा जो टारगेट था कि next week market, next week मतलब ये जो रनिंग वीक है, इस वीक में मार्केट का जो टारगेट रहने वाला है मेटल का, वो ये वाली कैंडल, इस कैंडल का लो, और प्राइस इसके नीचे आ गया है। रेजिस्टेंस बन गया एक दो एक, ये दूसरा रेजिस्टेंस। मुश्किल है कि प्राइस अपना ये वाला रेजिस्टेंस अगर आप साइड की तरफ जाए तो इस वाले रेजिस्टेंस तक पहुंचे, और अगर नीचे आए तो फिर ये नीचे, ये बीएसई का ओपन हो गया, हिंडाल्को एनएससी। ये देखिए हिंडाल्को में क्या किया हमने, कल ही बोला था कि अगर प्राइस ने यहाँ से लो तोड़ दिया, यहाँ से अगर लो तोड़ तो फिर वो नीचे है, सीधे नीचे है। कितने का प्रॉफिट क्या है इसके ऊपर में डिस्कशन ही नहीं करना है, आज का सेशन उसके लिए है ही नहीं। आप लोग टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ से आपको सब सारी चीज़ें दिख जाएंगी। फिलहाल इस वीडियो में हम लोग कुछ प्रॉफिट प्रॉफिट के ऊपर डिस्कशन नहीं करेंगे। एंड ये देखिए एम के आर का रिजल्ट आपके सामने है, बस यूँ ही खेल खिलवाड़ में इसको एनालाइज किया था ना, और देखिएगा अभी भी ये ऊपर ही जाएगा, अच्छा खासा मूवमेंट ये वेबसाइट की तरफ दिखा देगा। So thanks, good bye, and I hope कि वीडियो से कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ समझ में आएगा। बहुत ज़्यादा चीज़ें इस वीडियो में हो सकता है, बहुत ज़्यादा चीज़ें तो नहीं, लेकिन कुछ चीज़ें जो अभी हमने आपको बताई हैं कि ANALYSIS करो, लेकिन थोड़ा सा सतर्क होकर के, थोड़ा सा संभल के। ओवर कॉन्फिडेंस में जब आप ANALYSIS करते हो, ओवर कॉन्फिडेंस में की गई ANALYSIS जब एक बार आपकी सही हो जाती है, वहाँ से फिर आप धीरे धीरे लॉसेस की तरफ बढ़ने लगते हो। इतनी चीज़ याद रखना, छोटी सी बात है, समझ जाओ, अच्छा, अच्छी बात है। अभी हम समझा रहे हैं, मार्केट समझाएगी तो वो बहुत बुरा समझाती है। Thanks and we will meet again.